नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे Class 10 Sst सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 35 यानी कार्यपत्रक संख्या 35 की। यह आपकी 30 सितंबर 2021 की वर्कशीट रहेगी और इस वर्कशीट में हम सिविक्स पोल साइंस के सेकंड चैप्टर संघवाद को जारी रखेंगे। इस वर्कशीट में हम समझेंगे कि भारतीय संघ के सामने आज़ादी के बाद कौन-कौन सी चुनौतियां आती है और उन चुनौतियों का सामना भारतीय संघ कैसे करता है। साथ ही साथ हम संघवाद के तीसरे सत्र यानी तीसरे प्रकार की जो सरकार होती है, थर्ड जो टाइप की गवर्नमेंट होती है यानी स्थानीय सरकार, लोकल गवर्नमेंट, उसकी भी बात हम इस वर्कशीट में करेंगे। उनके पास कौन-कौन सी शक्तियां होती है, किस प्रकार से वो हमारे लिए लाभदायक है और किस प्रकार से उन सरकारों को गठन किया जाता है, ये सब कुछ हम इस वर्कशीट में समझने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे संघवाद की। संघवाद क्या होता है? ये जो संघवाद शब्द है ये आपने पहली बार इसी क्लास में सुना होगा, लेकिन ये जो संघवाद है प्रैक्टिकली बिहेवियर में हम अपने आसपास देखते हैं। जैसे आप अपने स्कूल में जाते हैं तो वहाँ स्कूल में प्रिंसिपल सर या मैम पूरे स्कूल में होते हैं, पूरे स्कूल के बड़े डिसीजन वही लेते हैं। उसके बाद आपके क्लास इंचार्ज होते हैं जो क्लास के डिसीजन लेते हैं और आपकी क्लास में क्लास लीडर या फिर स्कूल मॉनिटर होते हैं। ये एक सिस्टम है, यानी इनको हम तीन प्रकार की सरकारें कह सकते हैं। पूरे स्कूल के लिए प्रिंसिपल सर या मैम या आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट होगी। उसके बाद जो क्लास है उसके लिए आपकी क्लास इंचार्ज वो आपकी राज्य सरकार होगी और जो आपके मॉनिटर है, क्लास लीडर हैं, वो आपकी स्थानीय सरकार होगी। ऐसे ही पूरे देश में हमारे यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है और स्थानीय सरकार है। तो संघवाद यही होता है। संघवाद क्या होता है कि संघवाद एक प्रकार की शासन व्यवस्था होती है जिसमें सरकार के दो या दो से ज़्यादा लेवल होते हैं। अब अपने देश में देखिए कितने लेवल है, तीन लेवल है। सेंट्रल गवर्नमेंट, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट, उसके बाद लोकल गवर्नमेंट, तीन लेवल हो गए ना। तो भारत एक संघीय देश है। अब भारत में, पाकिस्तान में, बेल्जियम में, यूएसए में ये सभी संघीय देश है क्योंकि यहाँ पर दो या दो से अधिक प्रकार की सरकारें होती हैं। ठीक, तो संघवाद तो हमने समझ लिया, पिछली वर्कशीट में हमने संघवाद को ही समझने की कोशिश की थी। अब हम बात करेंगे कि भारतीय संघ के सामने आज़ादी के बाद कौन-कौन सी चुनौतियां आई। तो जितनी भी चुनौतियों का हमने सामना किया था उनमें से सबसे बड़ी जो चुनौती थी भारतीय संघ के सामने संघवाद से संबंधित, वो थी भाषाई राज्यों के गठन की चुनौती, भाषा नीति की चुनौती। जब आज़ादी के बाद जो राज्य थे उनको दोबारा से उनका पुनर्गठन किया गया तो कई तरीके से मांग आती है कि जो राज्य हैं उनका गठन भाषा के आधार पर किया जाए। और भाषा के आधार पर जो गठन था प्रांतों का, यानी कि भाषा के आधार पर जो नए राज्यों का गठन था, वो हमारे देश की पहली और सबसे कठिन परीक्षा थी। क्यों कठिन परीक्षा थी? क्योंकि काफ़ी सारे नेताओं का ये मानना था कि अगर राज्य बने भाषा के आधार पे तो देश कमज़ोर हो जाएगा। और जैसे पाकिस्तान और बांग्लादेश भारत से अलग होकर के बने थे, ऐसे ही उनका मानना था कि देश के और टुकड़े हो सकते हैं, देश का और ज़्यादा विभाजन हो सकता है। इसलिए भाषा के आधार पर राज्यों का गठन और उनको लेकर के हमें आगे बढ़ना, भविष्य के बारे में देखना, ये हमारे लिए एक बड़ी कठिन परीक्षा थी। नए राज्यों को बनाने के लिए कई पुराने राज्यों की सीमा को बदला गया, यानी पहले तो हमने सोचा कि इससे हम पीछे हट जाएं, हम नए राज्यों का गठन भाषा के आधार पर नहीं करते, लेकिन 1956 में जो भारतीय राज्य पुनर्गठन आयोग था उसने सिफारिश की कि राज्यों का गठन है अगर हम भाषा के आधार पर करेंगे तभी बेहतर रहेगा। तो इसके लिए हमने भाषा के आधार पर नए राज्यों को बनाया। इससे कई पुराने राज्य हैं उनकी सीमाओं में बदलाव किया गया और नए राज्य किस आधार पर बने, भाषा के आधार पर बने। हालांकि इस वक्त भी जो भाषा के आधार पर नए राज्यों के निर्माण की मांग जो उठ रही थी, तो कई राष्ट्रीय नेताओं को भी डर था कि इससे देश टूट जाएगा, इसमें जो एकता है वो खंडित हो जाएगी, देश का विभाजन भी हो सकता है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जब केंद्र सरकार ने कुछ समय के लिए राज्यों के पुनर्गठन को टाला तो उस वक्त हमारा अनुभव बताता कि देश ज़्यादा मजबूत और एकीकृत हुआ है। हालांकि शुरुआत में मना एक तरीके से इस बात को टालने की कोशिश की गई थी, लेकिन 1956 में हमने भाषा के आधार पर राज्यों के गठन का फैसला लिया और भाषा के आधार पर पहला राज्य बनता है आंध्र प्रदेश, जो तेलुगु भाषा के आधार पर उसका गठन किया जाता है। उसके बाद कई नए राज्य बनते, वो भी भाषा के आधार पर बनते। तो ये पहली कठिन परीक्षा थी जिसमें हमने जब पुनर्गठन की बात आई तो यहाँ पर ज़्यादा कोई विवाद नहीं हुआ। जैसे अभी अगर वर्तमान की बात करें, जैसे मलयालम भाषी है तो उनके आधार पर हमने केरला बना दिया, तमिल भाषियों के लिए तमिल बना दिया, कन्नड़ भाषी के आधार पर कर्नाटका बना दिया, मराठी के आधार पर महाराष्ट्र हो गया, उड़िया के आधार पर उड़ीसा हो गया, गुजराती भाषा के आधार पर गुजरात हो गया, तेलुगु भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश हो गया। ओके, ऐसी असमिया भाषा के आधार पर असम हो गया। तो ऐसे जितने भी राज्य अपने देश में वर्तमान में बने हुए उनमें से ज़्यादातर राज्य, सभी नहीं लेकिन ज़्यादातर राज्य वो भाषा के आधार पर उनका गठन किया गया। तो बड़ा खतरा ये था, बड़ा डर ये था कि इससे देश कमज़ोर होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि देश और ज़्यादा मजबूत हुआ है, देश की आपसी एकता और ज़्यादा मजबूत हुई है। अब ये तो चुनौती हमने पार पा ली, यानी कि सब कुछ अच्छा रहा, लेकिन इसके साथ साथ एक और चुनौती जुड़ी हुई थी, वो थी देश की भाषा नीति को लेकर के कि हम किस भाषा के साथ, किस लैंग्वेज के साथ आगे बढ़ें। तो भारत के संघीय ढांचे की दूसरी बड़ी परीक्षा देश की भाषा नीति थी और अब इसका सामना करना था कि भाषा के आधार पे कहीं देश में लड़ाई झगड़े ना हो, भाषा के आधार पे देश की एकता कहीं पे खतरे में ना पड़ जाए, भाषा के आधार पे आपसी मनमुटाव ना हो। तो इसको लेकर के भी हमें काफ़ी सोच विचार करना पड़ा और काफ़ी सोच विचार के बाद हमने ये डिसाइड किया कि भारतीय संविधान में हम किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं देंगे। आमतौर पे हिंदी दिवस पे आप काफ़ी सारे आर्टिकल्स पढ़ते हो न्यूज़पेपर में या आप कहीं पर आप सुनते हो, तो आमतौर पे ये बताया जाता है कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, तो कहीं पर भी ऐसा मेंशन नहीं है, कहीं पर भी ये नहीं बताया गया हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है ही नहीं। इसलिए अगर हम आधिकारिक तौर पर बात करें, ऑफिशियल तौर पर बात करें, तो हमने किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? ताकि किसी प्रकार का विवाद ना हो, जैसा कि श्रीलंका में हमने पढ़ा था पहले चैप्टर में, उस प्रकार के विवाद से बचने के लिए।
हिंदी को हमने राजभाषा माना है। राजभाषा मतलब सरकारी कामकाज की भाषा का दर्जा इसको दिया गया। हिंदी सिर्फ जो चालीस प्रतिशत, चालीस फीसदी जो लोग हैं उनकी मातृभाषा है, यानी कि बाकी लोग हैं उनकी मातृभाषा हिंदी नहीं बल्कि अन्य भाषाएं। इसलिए ज़रूरी था कि बाकी भाषाओं का भी हम संरक्षण करें और उनके संरक्षण के लिए, उनके विकास के लिए हम उप-, उपाय करें। तो इसलिए हमने सबको साथ लेकर के चलने के लिए ये डिसाइड किया, ये निर्णय लिया कि हम किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा घोषित नहीं करेंगे। दूसरा निर्णय हमने लिया कि हिंदी भाषा को हम सरकारी कामकाज की भाषा घोषित करेंगे। हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी भाषा को भी सरकारी कामकाज की एक भाषा है, यानी कि राजकीय भाषा है, वो घोषित किया जाता है। और हिंदी के साथ साथ 21 अन्य भाषाएं हैं, यानी कि 21 अन्य भाषाएं, उनको हमने अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया, यानी कि हिंदी को मिला दे कितनी हो जाती है, 22 भाषाएं। इनको इंग्लिश में बोलते हैं शेड्यूल्ड लैंग्वेज, यानी हमारे संविधान में 22 भाषाएं वो अनुसूचित भाषा की सूची में आता है। इसका मतलब ये हुआ कि केंद्र सरकार के किसी भी पद के लिए जो उम्मीदवार है वो इनमें से किसी भी भाषा में परीक्षा दे सकता है, बशर्ते उम्मीदवार इसको विकल्प के रूप में चुनता है तब वो इनमें से किसी भी भाषा में अपनी परीक्षा दे सकता है। और अगर वो इनमें से किसी भी भाषा को अगर पढ़ना चाहता है हमारे देश का कोई भी नागरिक, तो ये सरकार की जिम्मेवारी होगी कि उसके लिए वो अरेंजमेंट करे, उसके लिए सभी प्रकार की व्यवस्थाएं करे। तो ये भाषा नीति थी हमारी, यानी क्या विशेषता थी? पहला, हमने किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया। दूसरा, हमने हिंदी और अंग्रेजी भाषा को राजकीय भाषा का दर्जा दिया, यानी कामकाज की भाषा रहेगी। तीसरी विशेषता थी, हमने हिंदी के अलावा 21 अन्य भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया, यानी इन भाषाओं में अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई भी परीक्षा है तो इनमें से किसी भाषा को कोई भी अभ्यर्थी चुन सकता है। चौथी विशेषता थी कि राज्यों की अपनी अपनी राजकीय भाषाएं होंगी। ये भी एक महत्वपूर्ण कदम था कि राज्य है उनकी अपनी अपनी राजकीय भाषाएं होगी, उनके पास ये आज़ादी होगी कि वो अपनी राजकीय भाषा को चुन पाए और उसी में वो अपना सरकारी कामकाज कर सकते हैं। और इसके साथ साथ हमने एक त्रिभाषा फॉर्मूला भी अपनाया, त्रिभाषा सूत्र है उसको अपनाया, यानी कि जैसे दक्षिण भारतीय राज्य है तो वहाँ पर हमने त्रिभाषा सूत्र को अपनाया। तो वो ज़रूरी था कि उसमें कैसे होगा कि छठी कक्षा से हर विद्यार्थी को तीन भाषाएं पढ़नी होती है, एक हिंदी, एक इंग्लिश और तीसरी वहाँ की स्थानीय भाषा। अगर हम दिल्ली की बात करें तो हमें दो ही भाषाएं कंपलसरी होती है, हिंदी और इंग्लिश, क्योंकि हमारी स्थानीय भाषा हिंदी ही है, जबकि दक्षिण भारत में उनके पास तीन भाषाएं होती हैं। यह ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि अंग्रेजी है, इंग्लिश भाषा भी आवश्यक है, हिंदी भाषा क्योंकि सरकारी कामकाज की भाषा है तो इसका प्रचार प्रसार भी जरूरी है, और वहाँ की स्थानीय भाषा है कहीं वो पीछे ना छूट जाए तो उसको भी साथ लेकर के चलना जरूरी था। तो ये थी हमारी पहली चुनौती भाषा नीति को लेकर के और भाषा के आधार पर गठित राज्यों को लेकर के, और उसका हमने सफलतापूर्वक सामना किया और जो भाषा नीति थी उसके कारण इस समस्या का हमने जो सामना किया था उससे उस समस्या का जड़ से निपटारा ही हो गया, यानी कि यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार की समस्या नहीं आती। तो ये था हमारा पहला पार्ट आज की इस वर्कशीट का। अब हम बात करेंगे स्थानीय सरकार की, यानी स्थानीय सरकार क्या होती है। जब जो केंद्रीय सरकार होती है या फिर जो राज्य सरकार होती है उससे शक्तियाँ लेकर के जब स्थानीय सरकारों को दी जाती है तो उसको बोलते हैं सत्ता का विकेंद्रीकरण। ओके, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर बोलते हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है, यानी सत्ता का विकेंद्रीकरण क्या होता है कि जब राज्य सरकार या फिर केंद्रीय सरकार से शक्तियां लेकर के स्थानीय सरकार को दी जाती है तो उसे बोलते हैं हम शक्तियों का विकेंद्रीकरण। ठीक, तो हमारे देश में तीसरे प्रकार की सरकार का भी गठन किया गया। जो तीसरे प्रकार की सरकार है उसको हम पंचायती राज व्यवस्था के नाम से भी बोलते हैं। ठीक, यानी कि किस नाम से जानते हैं, पंचायती राज व्यवस्था भी इसको कह सकते हैं, इसको स्थानीय सरकार कह सकते हो, इसको आप लोकल गवर्नमेंट कह सकते हो। हालाँकि स्थानीय सरकार का गठन है बहुत पहले हो गया था, ओके, 1950 के दशक में हो चुका था, लेकिन उन्नीस सौ बानवे से पहले स्थानीय सरकार थी वो ज़्यादा प्रभावी नहीं थी, इफेक्टिव नहीं थी। क्यों नहीं थी? क्योंकि स्थानीय सरकारों के ना तो इनके चुनाव होते थे समय पर, दूसरा स्थानीय सरकारों के पास शक्तियां नहीं थी, तीसरा इनके पास किसी भी प्रकार के आय के साधन नहीं थे, यानी नाम मात्र के चुनाव होते थे। तो इसलिए उन्नीस सौ बानवे से पहले स्थानीय सरकार थी वो बिल्कुल भी इफेक्टिव नहीं थी, प्रभावशाली नहीं थी। उन्नीस सौ बानवे में संविधान में संशोधन किया जाता है और उस संशोधन के बाद जो स्थानीय सरकार के लिए काफ़ी सारे बदलाव आते हैं। उसके बाद स्थानीय सरकार वो ज़्यादा प्रभावशाली होती है और उसके परिणाम अगर हम गाँव की तरफ निकलें या फिर अगर हम शहरों में भी देखें तो हमें दिखाई भी देते हैं, क्योंकि अब जो स्थानीय सरकार है वो ज़्यादा प्रभावशाली है। तो अब उन्नीस सौ बानवे के बाद क्या बदलाव आए, तो आपके लिए दो इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेंगे। पहला कि उन्नीस सौ बानवे से पहले क्या था और उन्नीस सौ बानवे के बाद क्या हुआ। तो उन्नीस सौ बानवे से पहले चुनाव समय पर नहीं होते थे, स्थानीय सरकारों के पास शक्तियां नहीं थी, स्थानीय सरकारों के पास अपनी आय के साधन नहीं थे। अब उन्नीस सौ बानवे के बाद क्या हुआ कि पहला कि अब स्थानीय सरकारों के लिए जो चुनाव है वो नियमित रूप से करवाना अनिवार्य कर दिया गया, यानी पाँच वर्ष मतलब पाँच वर्ष चुनाव करवाने ही होंगे। ठीक, तो पहला ये बड़ा बदलाव आया। दूसरा ये कि जो स्थानीय सरकार थी उनके जो सदस्य या फिर जो पदाधिकारी ऑफिशियल थे उनके लिए, यानी कि स्थानीय सरकार में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ी जातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई। तो ये भी एक बड़ा बदलाव था, पहले नहीं था। अब आरक्षण की व्यवस्था क्यों की गई? वो इसलिए की गई ताकि सबको भागीदारी मिले, सबको आगे बढ़ने का एक बराबर मौका मिल पाए। साथ ही साथ उन्नीस सौ बानवे के बाद स्थानीय सरकारों में एक तिहाई पद यानी कि तैंतीस प्रतिशत जो पद है वो महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिए गए। ये भी एक बड़ा बदलाव था, इससे महिलाओं को भी आगे बढ़ने का मौका मिला। चौथा जो इसमें बदलाव था उन्नीस सौ बानवे के बाद कि हमारे देश में राज्य चुनाव आयोग का गठन किया गया, यानी कि हर राज्य में राज्य चुनाव आयोग का गठन किया गया और इसका मुख्य जो काम था, मुख्य काम था स्थानीय सरकारों का चुनाव कराना, चाहे वो गाँव में हो, चाहे वो शहर में हो, चाहे वो पंचायत के चुनाव हो, चाहे वो नगर पालिका के चुनाव हो, मुख्य जिम्मेवारी दी गई राज्य चुनाव आयोग को। उससे पहले क्या होता था, एक हमारा देश का चुनाव आयोग होता है, ओके, जो चुनाव चुनाव आयोग होता है देश का, वो केवल देश के जैसे राज्य विधानसभा है या फिर लोकसभा के चुनाव वही करवाने में व्यस्त रहता है। तो उससे पहले हमारे यहाँ पर जो स्टेट इलेक्शन कमीशन नहीं था, तो अब स्टेट इलेक्शन कमीशन यानी कि राज्य चुनाव आयोग है, उनका गठन कर दिया गया और अब चुनाव है वो नियमित तौर पर भी होने लग गए। साथ ही साथ पहले जो स्थानीय सरकार थी उनके पास शक्तियाँ नहीं थी, अब बहुत सारी जो शक्तियाँ थी वो अब स्थानीय सरकारों को दे दी गई। किससे लेकर के? राज्य सरकारों से लेकर के। ऐसे ही कुछ आय के साधन है वो भी स्थानीय सरकारों के निश्चित कर दिए गए, यानी अब शक्तियाँ भी आ गई, आय भी आ गई, रिजर्वेशन भी हो गया, चुनाव भी समय पर होने लगे, तो सब कुछ सही हो गया और अब स्थानीय सरकार है वो ज़्यादा प्रभावशाली तरीके से अपना काम कर पा रही है। तो यहाँ पर हमने समझा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि उन्नीस सौ बानवे से पहले स्थानीय सरकारों के क्या हालात थे और उन्नीस सौ बानवे के बाद क्या बदलाव आए। अब हम समझेंगे कि स्थानीय सरकार कैसे कार्य करती है, उसका गठन कैसे होता है। तो स्थानीय सरकार में सबसे पहले होती है पंचायत। कहाँ होती है? गांव में होती है। यानी कि गांव में और शहरों में जो third level of the government होता है उसमें थोड़ा सा अंतर होता है। गांव में ग्राम पंचायत होती है। गांव के स्तर पर मौजूदा स्थानीय शासन व्यवस्था को हम पंचायती राज के नाम से भी जानते हैं और प्रत्येक गांव में या कुछ राज्यों में ग्राम समूह की एक ग्राम पंचायत होती है। आमतौर पे एक गांव होता है, एक गांव में एक ग्राम पंचायत होती है। कैसे चुने जाते हैं कि गांव के जितने भी सदस्य जिनका वोट बना हुआ है, वोट किसका बना हुआ है, जिनका आयु 18 या 18 वर्ष से अधिक हो, ओके, और वो भारत के नागरिक होने चाहिए, वो पागल या दिवाली नहीं होनी चाहिए। ऐसे बाकी सभी लोग हैं, इनको छोड़ करके बाकी सभी लोग चुनाव में वोट डाल सकते हैं। यानी कि अगर आपकी आयु 18 या 18 से ऊपर है तो आप अपना वोट बना सकते हो। तो जो पंचायत होती है, तो पंचायत जो ग्राम पंचायत होती है उसमें गांव के सभी सदस्य जिनका उस गांव की जो वोटर लिस्ट है उसमें नाम है, नाम किसका हुआ, जिसका वोट बना हुआ, वो वोट डालते हैं। और वोट डालने के बाद वो पूरे गांव से एक सरपंच को चुनते हैं। पूरे गांव से क्या चुना जाएगा? एक सरपंच चुना जाएगा, जिसको यूपी या कुछ राज्यों में प्रधान के नाम से भी जानते हैं, कुछ राज्यों में प्रमुख भी कहते हैं, लेकिन मुख्य तौर पे सरपंच के नाम से जाना जाता है। ठीक, उसको कैसे चुनेंगे? पूरे गांव के लोग हैं वो वोट डालेंगे और जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलेगा वो सरपंच बन गया। इसी तरीके से पूरे गांव को कई वार्डों में डिवाइड किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि पूरा स्कूल है, ये आपका एक गांव हो गया। अब पूरे स्कूल के बच्चे वो वोट डाल के अगर हेड बॉय है, हेड गर्ल को चुनते हैं तो वो हो गया आपका सरपंच। ऐसे पूरे गांव के लोग करते हैं। दूसरा, पूरे गांव को कई वार्डों में बांट दिया जाता है। वार्ड में जैसे मान लीजिए आपके स्कूल में क्लासरूम है, ठीक, क्लास है ना, अलग अलग क्लासेज है, अलग अलग क्लासेज है, अलग अलग सेक्शन है, तो ये वार्ड हो गए कि हर क्लास के बच्चे अपने मॉनिटर को चुनते हैं, तो वो हो गए एक तरीके से मेंबर, और हेड बॉय और हेड गर्ल वो पूरे स्कूल के हो गए। तो ऐसे ही गाँव में आमतौर पे सभी जो सदस्य होते हैं जिनका वोट बना होता है वो पूरे गांव से एक सरपंच को चुनते हैं और साथ ही साथ पूरे गांव को कुछ वार्डों में बांट दिया जाता है। उन वार्डों से भी एक एक सदस्य को चुना जाता है, उसको बोलते हैं पंच। ठीक, और जो अध्यक्ष हो गए उसको प्रधान या सरपंच कहा जाएगा और बाकी हो गए पंच। ये मिलजुल करके उस गांव की सरकार को चलाते हैं। तो समझ में आ गया ना कि गांव से सरपंच चुना जाएगा और गांव से पंच चुने जाएंगे और अगले पाँच वर्षों के लिए ये सरकार को चलाएंगे।
इसके बाद यहाँ पे गांव में एक पंचायत समिति भी होती है। ये क्या होती है ये भी हमें समझना है कि जो स्थानीय शासन का ढांचा होता है वो जिला स्तर का होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ गांव तक है। उसमें पंचायत समिति भी होती है। पंचायत समिति आमतौर पे कई गांवों को मिलकर के बनाई जाती है। जैसे मान लीजिए कि तीन गांव है, बड़े गांव है, तो तीन गांवों को मिला दिया जाएगा। अगर छोटे गांव है तो चार या पांच गांवों को मिला दिया, ठीक। तो उनमें से तीन गांव के लोग हैं, तीनों ही गांव के लोग जो हैं जिनका वोट बना हुआ है वो अपने एक पंचायत समिति के सदस्य का चुनाव करेंगे जो तीनों गांव से सबसे ज़्यादा वोट लेगा। तो इस तरीके से कई गांवों को मिलकर के पंचायत समिति का गठन किया जाता है। इसको मंडल भी कहा जाता है, इसको ब्लॉक भी कहा जाता है, ब्लॉक पंचायत भी कह सकते हैं, मंडल पंचायत भी कह सकते हैं। इसके सदस्यों का चुनाव वहाँ के जो पंचायत के सभी सदस्य होते हैं, यानी कि पंचायत के जितने भी सदस्य जिनका वोट बना वो सभी वोट डाल करके उनका चुनाव करते हैं। तो ये होती है पंचायत समिति, यानी कि जो पंचायत होती है वो एक गांव की होती है और पंचायत समिति या ब्लॉक समिति होती है वो तीन या उससे ज़्यादा गांव की हो सकती है, ठीक। तो ये हो गया स्थानीय स्वशासन गांव में कैसे होता है। अब हम बात करते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कि इसमें जिला परिषद भी होता है। अब जो जिला परिषद है वो भी गाँव की ही जो स्थानीय सरकार है उसका हिस्सा होता है। किसी भी जिले की सभी पंचायत समितियां होती है, मिल उनसे मिलकर के बनता है जिला परिषद, ठीक। जिला परिषद के अधिकांश सदस्यों का चुनाव होता है। जिला परिषद में उस जिले के लोकसभा या विधानसभा के चुने गए सांसद और विधायक होते हैं या कुछ जो अधिकारी होते हैं जैसे डीसी हो गए, ओके, तो उसमें सदस्य होते हैं। अब चुनाव कैसे होता है, जैसे यहाँ पे पूरा गांव है, गांव से एक सरपंच चुना गया, तीन गांव को मिला दिया गया और तीन गांव से एक सदस्य चुना गया, वो ब्लॉक मेंबर हो गया। और अब जो जिला परिषद होती है उसमें कई सारे गांव शामिल है, जैसे टेन हो सकते हैं, फिफ्टीन हो सकते हैं, उन गांव से एक सदस्य चुना जाएगा, ठीक। ऐसे पूरे गांव, पूरे जिले में मान लीजिए कि 150 गांव है तो 10 सदस्य चुने जाएंगे, ठीक, उनसे बनेगी जिला परिषद। और जिला परिषद कैसे बनेगी, जिला परिषद का मुखिया कैसे चुना जाएगा, इनमें से जो ये 15 सदस्य चुने गए या 10 सदस्य चुने गए, जिसके पक्ष में सबसे ज़्यादा सदस्य होंगे तो वो बन जाएगा जिला परिषद का चेयरमैन, ठीक, उसका मुखिया, और वो पूरे जिले के विकास के लिए प्रयास करेगा। तो ऐसे टीयर वाइज होता है, यानी कि पहले पंचायत होता है, पंचायत के बाद पंचायत समिति और पंचायत समिति के बाद होते हैं जिला परिषद। अब शहरों की अगर बात करें तो शहर में नगर निगम या फिर नगर पालिका होती है, यानी शहरों में जो स्वशासन की संस्थाएं होती है उसको हम या तो नगर निगम बोलते हैं या फिर उसको बोलते हैं नगर पालिका। शहरों में आमतौर पे जो छोटे शहर होते हैं वहाँ नगर पालिका होती है और जो बड़े शहर होते हैं वहाँ पर नगर निगम होता है। जैसे दिल्ली की बात करें तो यहाँ पे कई सारे नगर निगम है, ठीक, और जो छोटे शहर होते हैं वहाँ पे नगर पालिका होती है। अब नगर पालिका और नगर निगम होते हैं, दोनों का कामकाज होता है वो चुने हुए प्रतिनिधि करते हैं। जैसे गांव में होता है ना, सेम उसी तरीके से यहाँ भी शहर को वार्डों में बांटा जाता है और हर वार्ड से एक सदस्य चुना जाता है जिसे हम आमतौर पे एमसी के नाम से जानते हैं, ओके, वो आपका एक तरीके से पार्षद होता है, पार्षद के नाम से जानते हैं। और जो नगर पालिका होता है उसका प्रमुख होता है, जो इनमें से सबसे ज़्यादा जो सदस्य उसके फेवर में होंगे वो बन जाएगा नगर पालिका का प्रमुख।
जबकि अगर शहर की बात करें तो शहर में सीधे प्रत्यक्ष तौर पर पूरे शहर में से जहां से वो नगर निगम है वहां से चुनाव होंगे और डायरेक्ट मतदान से मेयर को चुना जाएगा, यानी कि सभी सदस्य वो चुनेंगे एक मेयर को और उसके बाद उसी शहर को वार्डों में बांटा गया तो वहां से सदस्य पार्षद भी एमसी भी चुने जाएंगे। तो ऐसे कार्य करती है स्थानीय सरकार, आपकी स्थानीय सरकार या फिर लोकल गवर्नमेंट। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट, उसका कंटेंट काफ़ी कुछ हमने समझा। हो सकता थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगा हुआ क्योंकि हम शहर में रहते हैं तो गांव का जो सिस्टम है वहाँ पर किस प्रकार से पंचायत कार्य करती है, तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा हमें डीपली जाना पड़ा। अब हम बात करेंगे सेकंड सेगमेंट में प्रश्नोत्तर की। तो यहाँ पर सेकंड सेगमेंट में हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए, चलिए उनको समझते हैं। तो यहाँ पे पहला हमारा प्रश्न दिया गया, पंचायत समिति का निर्माण कैसे होता है ये हमें बताना है। तो कई ग्राम पंचायतों को मिलाकर के पंचायत समिति का गठन किया जाता है, यानी कि कई गांव हैं, ये तीन हो सकते हैं, छोटे गांव हैं तो पांच हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं। ओके, तो आमतौर पे कई गांवों को मिलाकर के पंचायत समिति का गठन होता है। इसे मंडल या फिर ब्लॉक पंचायत भी कह सकते हैं। इसके सदस्यों का चुनाव उस इलाके के सभी पंचायत सदस्य करते हैं, यानी जिनका भी वोट बना होता है वो मिलकर के इनका चुनाव करते हैं। तो ये होता है पंचायत समिति का गठन कैसे होता है। उसके बाद सेकंड दूसरा हमारा प्रश्न दिया गया, भारत की भाषा नीति पर एक नोट हमें लिखना है। ठीक, तो हमारे संविधान में किसी एक भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया गया, यानी कि पहली जो विशेषता है भारत की भाषा नीति की कि हमारे देश में किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया गया। दूसरा, हिंदी को अनुसूचित भाषा के रूप में मान्यता दी गई शेड्यूल लैंग्वेज के तौर पर, और हिंदी के अलावा संविधान द्वारा अनुसूचित भाषाओं के रूप में 21 अन्य भाषाओं को भी ये दर्जा प्राप्त है, यानी कि हिंदी के अलावा 21 अन्य भाषाएं जो अनुसूचित भाषाएं हैं। कुल कितनी हो गई? 22 भाषाएं। हर राज्य उसकी अपनी राजकीय भाषाएं भी है, यानी कि वो अपने एक सरकारी कामकाज को अपनी राजकीय भाषा में भी कर सकते हैं, ये भी आज़ादी प्राप्त है। और हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को राजकीय उद्देश्यों के लिए राजकीय कामकाज की भाषा का दर्जा प्राप्त है, यानी सरकारी कामकाज है वो या तो इंग्लिश में होगा या फिर वो हिंदी में किया जा सकता है। राज्य अपनी प्रांतीय जो स्थानीय भाषा है उसमें सरकारी कामकाज कर सकते हैं। और आपसी जैसे भाषाएं हैं उन भाषाओं के विकास के लिए हमने त्रिभाषा सूत्र को अपनाया। त्रिभाषा सूत्र मतलब कि छठी कक्षा से बच्चों के लिए तीन भाषाएं पढ़नी होगी, एक तो उनकी हिंदी भाषा हो जाएगी, एक इंग्लिश भाषा हो जाएगी, तीसरी उनकी स्थानीय भाषा हो जाएगी। अब हम जो दिल्ली के बच्चे हैं हम दो ही भाषाएं पढ़ते हैं क्योंकि अपने यहाँ पर हिंदी ही हमारी स्थानीय भाषा है, तो इंग्लिश और हिंदी दो भाषाएं होगी। ओके, तो ये रही है हमारी भाषा नीति, जिसके कारण किसी भी प्रकार के भाषा संबंधी विवाद नहीं हो पाए और हमारा जो राष्ट्र है वो एक मजबूत राष्ट्र के तौर पर आगे बढ़ा है। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट जो थोड़ी सी लेंथी थी। उम्मीद करता हूँ सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।